आप सभी लोग जानते हैं कि आप लोग किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप देखिए सिविल सर्विस हो या स्टेट PCS हो, या आप देखते हैं कि वनडे एग्जाम होते रहते हैं, सेंट्रल लेवल पर भी होते रहते हैं, जैसे SSC bank Railway हो गया, या आप देखते होंगे कि राज्यों में भी होते हैं स्टेट लेवल पर, जिसमें आप देखिए शिक्षक, दरोगा, कांस्टेबल, पटवारी, जेल प्रहरी, इस तरह के तमाम एग्जाम होते हैं। इनमें करंट अफेयर्स से क्वेश्चंस अच्छी खासी संख्या में हर साल पूछे जाते हैं। और आप देखिए होंगे कि हम लोग हर महीने में जो घटनाएँ घटती हैं उनसे आपकी परीक्षाओं में किस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं उन पर एक सामान्य चर्चा कर लेते हैं। और अभी तक आप देखिए 2021 का भी हम लोगों ने पूरा बारह महीने का करंट अफेयर्स कवर किया हुआ है। फिर उसके, उससे लेकर हम देखिए जनवरी से लेकर जुलाई तक भी हम लोगों ने कवर किया हुआ है हर महीने का। और ये सभी क्लासें आपको मंथली करंट अफेयर्स के नाम से जो प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है उसमें आप जाएंगे तो मिल जाएंगे आपको। आज हम लोग अगस्त 2022 में जो घटनाएं घटी हैं उनसे आपकी परीक्षाओं के लिए किस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं उन पर बात करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग पहले क्वेश्चंस को देख लेते हैं। क्या कह रहा है? ये कह रहा है कि भारत में नए दस नए रामसर स्थल शामिल होने के बाद अब ऐसे स्थलों की कुल संख्या कितनी हो गई, टोटल संख्या कितनी हो गई, तो आपको बताना है। सत्तावन, चौंसठ, उनहत्तर, तिहत्तर, तो ये हो चुकी है आपकी चौंसठ। कितनी? चौंसठ हो चुकी है। भारत में अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्रभूमियों की संख्या दस नए भारतीय स्थलों की सूची जोड़ी गई है और इनकी अब टोटल चौंसठ हो गई है। और रामसर सूची का उद्देश्य आर्द्रभूमियों का एक अंतर्राष्ट्रीय नेटवर्क विकसित विकसित करना और इसे सुरक्षित करना है, जो इनके पारिस्थितिकी तंत्र की घटकों, प्रक्रियाओं और लाभों के संरक्षण के जरिए वैश्विक जैव विविधता की सुरक्षा और मानव जीवन के लिए महत्वपूर्ण हो सके। तो इसमें याद रखिएगा टोटल कितनी, दस शामिल की गई हैं और टोटल अब हो गई हैं चौंसठ। अगला क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अगर आप देखना चाहें क्या कि कौन से दस नए जोड़े गए थे अगस्त में, ये तामपारा झील, ये आप देखें उड़ीसा की है, ठीक है। हीराकुंड जलाशय उड़ीसा में देखने को मिलेगा। अंशुपा झील ये उड़ीसा में। यशवंत सागर ये मध्य प्रदेश में देखने को मिलेगा। चित्रानुडी पक्षी अभ्यारण्य ये तमिलनाडु में। सुचिंदम थेरूर आर्द्रभूमि परिचय ये तमिलनाडु में। वदीबुर पक्षी अभ्यारण्य ये तमिलनाडु में। कांजीरनकुलम पक्षी अभ्यारण्य ये भी तमिलनाडु में। ठाणे क्रिक ये महाराष्ट्र में। हाईगम आर्द्रभूमि संरक्षण रिजर्व ये जम्मू कश्मीर में। और साल बुल बुग वेटलैंड कंजर्वेशन ये जम्मू कश्मीर में आपको देखने को मिलेगा। तो इनके बारे में ज़रूर आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। और रामसर स्थल, रामसर अभी अभी समय के तहत अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्रभूमि है और जिसे 1972 में यूनेस्को द्वारा स्थापित एक अंतर सह सरकारी सरकारी पर्यावरण संधि आर्द्रभूमियों पर अभी समय के रूप में भी जाना जाता है। और इसका नाम ईरान के रामसर शहर के नाम पर रखा गया है, जहां उस वर्ष सम्मेलन हस्ताक्षर हुए थे। और यूनेस्को के बारे में बात करें तो आपको मालूम होना चाहिए कि इसकी स्थापना 16 नवंबर 1945 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर पेरिस फ्रांस में आपको देखने को मिल जाएगा। इसका पूरा नाम the United Nations Educational Scientific and Cultural Organization है, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, क्या कह रहा है, किसे आगामी तीन वर्षों के लिए प्रधानमंत्री कार्यालय की नए नई निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? ये कौन है? ये आप देखेंगे कि नीतू कंवर, रेणुका वर्मा, अश्विनी गुप्ता और श्वेता सिंह। तो यह श्वेता सिंह होंगी इसमें, ठीक है। तो आप लोग डी ऑप्शन लगाएंगे। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, ऊर्जा मंत्रालय द्वारा किस राज्य में दुनिया का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र बनाने की घोषणा की गई है? राजस्थान, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश, माफ करिए उत्तराखंड, मध्य प्रदेश। तो आपको बता दूं कि मध्य प्रदेश में, एमपी में ऊर्जा मंत्रालय द्वारा दुनिया का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र बनाने की बनाने की घोषणा की गई है। और मध्य प्रदेश के बारे में बात करें अगर हम लोग तो आप सभी जानते हैं कि इसे हृदय प्रदेश, टाइगर प्रदेश भी कहते हैं आप लोग, नदियों का मायका भी कह देते हैं आप लोग, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और इसे राज्य बनाने की बात हो तो आपको मालूम होना चाहिए कि कब बनाया गया था राज्य, एक नवंबर 1956 में। फिर आगे चलकर आप देखते हैं कि इससे अलग करके छत्तीसगढ़ राज्य बना था। और जब तक मध्य प्रदेश का हिस्सा था छत्तीसगढ़, सबसे बड़ा राज्य हुआ करता था आपका मध्य प्रदेश। अब आप देखेंगे छत्तीसगढ़ के अलग होने के बाद दूसरे नंबर पर आ चुका है। पहले नंबर पर आपको राजस्थान देखने को मिलेगा। यहाँ विधानसभा में सीटें आपको 230 देखने को मिलेगी वर्तमान में, लोकसभा में 29 सीटें हैं और राज्यसभा में 11 सीटें देखने को मिलेंगी। शिवराज सिंह चौहान यहाँ के वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं।
अगला क्वेश्चन हमारे सामने, किस राज्य की सरकार ने अपने प्रत्येक जिले में एक संस्कृत ग्राम विकसित करने की का निर्णय लिया है? उत्तराखंड, गुजरात, उत्तर प्रदेश, हरियाणा। ये कौन सरकार कर सकती है? या कर सकती है उत्तराखंड। कौन? उत्तराखंड। और उत्तराखंड के बारे में अगर हम बात करें तो आपको मालूम होगा कि उत्तर प्रदेश से अलग करके बनाया गया था उत्तराखंड। और ये बात है 9 नवंबर सन 2000 की, सन 2000 की। और अभी वर्तमान में यहाँ पुष्कर सिंह धामी मुख्यमंत्री देखने को मिलेंगे। विधानसभा में आपको 70 सीटें आपको यहाँ देखने को मिलेंगी, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। यहाँ राज्यसभा में 3 सीटें हैं, लोकसभा में 5 सीटें हैं। और इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा चाइना और नेपाल से लगती है। राज्यों में इसकी सीमा हिमाचल प्रदेश और उत्तर प्रदेश से लगती है। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, जगदीप धनखड़ भारत के कौन से नए उपराष्ट्रपति बने हैं? किस नंबर के हैं? ग्यारहवें, चौदहवें, सोलहवें, उन्नीसवें। तो आपको मालूम होना चाहिए कि चौदहवें नंबर के हैं। और आपको मालूम होगा ये भी कि जो उपराष्ट्रपति होता है ना, इसका चुनाव लोकसभा और राज्यसभा के सदस्यों के द्वारा होता है। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और दूसरी बात आपने देखा होगा कि अभी हाल ही में हमारे देश में उपरा किसके राष्ट्रपति के चुनाव हुए हैं, द्रौपदी मुर्मू राष्ट्रपति बनी है और ये पहली आदिवासी राष्ट्रपति है, उड़ीसा राज्य से संबंध रखने वाली पहली राष्ट्रपति है और दूसरी महिला राष्ट्रपति है। पहली कौन महिला राष्ट्रपति थी ये आप लोग नीचे लिखिएगा। और संविधान का भाग 5 आप लोग पढ़ेंगे तो इसमें संविधान के अनुच्छेद 52 भारत के राष्ट्रपति की बात करता है और अनुच्छेद 63 भारत के उपराष्ट्रपति की बात करता है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। उपराष्ट्रपति के बारे में एक और कहानी है। आप सभी जानते हैं कि ये राज्यसभा का सभापति होता है लेकिन राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है। ये जरूर आप लोग याद रखिएगा, कई बार क्वेश्चंस पूछ लेता है। अगर उपराष्ट्रपति के हम लोग निर्वाचन की बात करें तो आप देखेंगे ये आर्टिकल 66, अनुच्छेद 66 में इसकी बात की गई है। ठीक है, ये जगदीप धनखड़ पहले पश्चिम बंगाल के राज्यपाल थे और ममता बनर्जी और इनके बीच काफ़ी टकरार भी चली। प्रतिवर्ष पूरे भारत में राष्ट्रीय हथकरघा दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय हथकरघा दिवस की बात हो रही है। 5 अगस्त, 7 अगस्त, 8 अगस्त, 11 अगस्त। तो ये मनाया जाता है 7 अगस्त को। कब? 7 अगस्त को। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। 7 अगस्त 1905 में स्वदेशी आंदोलन शुरू हुआ था ना, और इसी दिन कोलकाता के टाउन हॉल में एक महा जनसभा भी स्वदेश आंदोलन की औपचारिक रूप से शुरुआत की गई थी और भारत सरकार इसी की याद में 7 अगस्त को राष्ट्रीय हथकरघा दिवस मनाती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, कौन सी एस आई आर की पहली महिला महानिदेशक बनी है? नटाली जोरोथोवा, अरुणा चंद पंत या नल्ला थम्बी कलाई सेल्वी विशाखा नगरकोटी। इसमें आप लोग बताइए कौन बनी है? सी एस आई आर की पूछ रहा है। चार ऑप्शन में से एक तो सही होगा, कौन सही है ये आपको बताना है। तो इसमें आपका सी ऑप्शन सही रहेगा, नल्ला थम्बी कलाई सेल्वी होंगी। ठीक है, यानी कि सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहा। Council of scientific industrial research की बात हो रही है और इसकी स्थापना आप देखेंगे 26 सितंबर 1942 में हुई थी, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, कौन खिलाड़ी खिलाड़ी भारत के पचहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने हैं? G Mukesh, M Chawla, G Agarwal, B Pranav. तो इसमें बी प्रणव होंगे। ठीक है, शतरंज से जुड़े हुए हैं बी प्रणव। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, 8 अगस्त 2022 को पूरे भारत में भारत छोड़ो आंदोलन की कौन सी वर्षगांठ मनाई गई है? भारत छोड़ो आंदोलन के बारे में इतिहास में पढ़े होंगे आप लोग। सतहत्तरवीं, उन्यासीवीं, अस्सीवीं, चौरासीवीं। तो आप सभी जानते हैं कि अस्सीवीं मनाई गई है। 1942 में हुआ था ना शुरू हुए, 8 अगस्त 1942 को महात्मा गांधी जी के नेतृत्व में। और उसी समय आप देखिए करो या मरो का नारा भी दिया गया था। ठीक है, तो इसमें आप लोग सी ऑप्शन लगाएंगे, 80। अगला क्वेश्चन है, किस सुंदरी ने मिस इंडिया यूएसए 2022 का खिताब जीता है? खिताब जीता है नीरजा सिंह, प्रीति खन्ना, आर्या वालवेकर, सुमन ग्रोवर। तो इसमें आप देखेंगे आर्या वालवेकर होंगे। सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, किस पुरुष क्रिकेटर को जुलाई 2022 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? ICC player of the month के सम्मान की बात हो रही है। तो प्रभात जयसूर्या श्रीलंका के, हार्दिक पांड्या भारत के हैं, बेन स्टोक्स इंग्लैंड के हैं, निकोलस पूरन विंडीज के हैं। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल आप लोगों ने सुना है, जिसकी स्थापना 15 जून 1909 में हुई थी। दुबई यूनाइटेड अरब अमीरात में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। तो ये है प्रभात जयसूर्या श्रीलंका। ये ऑप्शन आपका बिल्कुल ठीक रहेगा इसमें। और श्रीलंका हमारा पड़ोसी भी है, पाक जलडमरू मन्नार की खाड़ी आप लोग देखते होंगे, भारत और श्रीलंका के बीच ही देखने को मिलती है।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, प्रतिवर्ष किस तारीख को विश्व जैव ईंधन दिवस मनाया जाता है? विश्व जैव ईंधन दिवस 8 अगस्त, 10 अगस्त, 11 अगस्त या 13 अगस्त को? तो 10 अगस्त को आप लोग विश्व जैव ईंधन दिवस मनाते हैं, दुनिया भर में भी मनाया जाता है। और अठारह सौ तिरानवे में 9 अगस्त को डीजल इंजन के आविष्कारक सर रुडोल्फ डीजल ने पहली बार मूंगफली के तेल से यांत्रिक इंजन को सफलता से शुरू किया था और उनका विश्लेषण प्रयोग में भविष्यवाणी की थी कि वनस्पति तेल अगली शताब्दी में जीवाश्म ईंधन को अलग-अलग मैकेनिकल इंजनों में बदलने के लिए उपयोग किया जाएगा। और इस उपलब्धि को याद रखने के लिए विश्व जैव ईंधन दिवस हर साल 10 अगस्त को मनाया जाता है। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, हर साल प्रतिवर्ष विश्व शेर दिवस कब मनाया जाता है? शेर दिवस की बात हो रही है, 10, 11, 6 अगस्त या 15 अगस्त? तो आप देखेंगे कि 10 अगस्त को शेर दिवस मनाया जाता है, पूरी दुनिया में मनाया जाता है विश्व शेर दिवस। ठीक है, और एक तरह से आप देखिए कि शेरों के प्रति जागरूकता बढ़ाने के उद्देश्य से मनाया जाता है, क्योंकि इनकी आबादी घट रही है, आप सभी जानते हैं, इनका संरक्षण दिया जाए, इनका संरक्षण किया जाए, इसीलिए मनाते हैं। अगला क्वेश्चन है, किन फिल्मों में मशहूर अभिनेता प्रदीप पटवर्धन का 65 वर्ष की उम्र में डेथ हुई? मराठी, गुजराती, भोजपुरी या आप देखिए पंजाबी, किस भाषा की फिल्मों से जुड़े हुए थे? मराठी से जुड़े हुए थे। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है इसमें। क्या है? ए ऑप्शन बिल्कुल सही है इसमें। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, किस भारत के, किसे भारत के अगले उनचासवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है? Justice P V Verma, justice K K Aman, justice U U Lalit और जस्टिस जे पी गुप्ता। तो आपको मालूम होगा कि यू यू ललित को उदय जो उमेश ललित है ना, उन्हें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बनाया गया है। जरूर आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। और सुप्रीम कोर्ट के बारे में अगर हम लोग बात करें ना, तो आप सभी जानते हैं कि हमारी सर्वोच्च अदालत है। और इसकी अगर स्थापना की बात करें तो वैसे तो आपको मालूम होगा कि 1 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस में, उन्नीस सौ सैंतीस में, 1 अक्टूबर 1937 में फेडरल कोर्ट ऑफ इंडिया के रूप में इसकी स्थापना हुई थी। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के रूप में ये 28 जनवरी 1950 में आया था। और ये संवैधानिक संस्था है, अनुच्छेद 124 आप लोग पढ़े होंगे, इसकी स्थापना की बात करता है। और इनके अगर हम लोग न्यायाधीशों के रिटायरमेंट की, सेवानिवृत्ति की उम्र की बात करें तो 65 साल रखी गई है। और आप देखेंगे कि अगर सदस्यों इसमें कितने मेंबर हैं अभी, मतलब कितने न्यायाधीश हैं, 34। एक आपका मुख्य न्यायाधीश देखने को मिलेगा, अन्य 33 न्यायाधीश देखने को मिलेंगे।
तो जस्टिस यू यू ललित के बारे में याद रखिएगा आप लोग। और इनका जन्म आप देखिए नौ नवंबर नौ नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन में हुआ था सोलापुर में, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस इंटरनेशनल यूथ डे कब मनाया जाता है? बारह अगस्त, तेरह अगस्त, पंद्रह अगस्त, दस अगस्त को। तो आप देखेंगे बारह अगस्त को मनाया जाता है। कब? बारह अगस्त को मनाया जाता है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। एक तरह से आप देखिए कि बारह अगस्त को युवाओं को आगे बढ़ाने, उन्हें मौका देने के अवसर के उपलब्ध में मनाया जाता है। तो ये भी याद रखिएगा आप लोग। विश्व अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस की बात हो रही है। एक आप देखते हैं कि युवा दिवस भी मनाया जाता है, राष्ट्रीय युवा दिवस। ये आपका स्वामी विवेकानंद साहब के बारे में सुने, उन्हीं की जयंती पर बारह जनवरी को मनाया जाता है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, हर साल यानी कि प्रतिवर्ष विश्व हाथी दिवस अगस्त महीने की किस तारीख को मनाया जाता है? एलिफेंट डे की बात हो रही है, बताइए। दस अगस्त, बारह अगस्त, चौदह अगस्त या पंद्रह अगस्त, कौन सी तारीख है? तो बारह अगस्त को मनाया जाता है। क्या? बारह अगस्त को मनाया जाता है। देखिए इंसानों को बचाने की ज़रूरत नहीं पड़ रही है, लेकिन जानवरों को जिस तरह से नुकसान पहुंचाया जा रहा है, इन्हें बचाने की ज़रूरत, संरक्षण की ज़रूरत पड़ने लगी है। एशियाई और अफ्रीकी हाथियों की दुर्दशा के बारे में जागरूकता पैदा करने और इनकी तरफ ध्यान आकर्षित करने के लिए यह दिवस मनाया जाता है। और पहली बार बारह अगस्त दो हज़ार बारह को लॉन्च किया गया था ये। और ध्यान रहे, विश्व हाथी दिवस की स्थापना कनाडा के फिल्म निर्माता पैट्रिसिया सिम्स और थाईलैंड की हाथी पुनरुत्थान फाउंडेशन एच एम क्वीन श्री केट की एक पहल के द्वारा किया गया है। तो बारह अगस्त आप लोग जरूर याद रखिएगा। किसे आई आई एफ आई माफ करिए ए आई एफ एफ द्वारा दो हज़ार इक्कीस बाईस सत्र के लिए साल का सर्वश्रेष्ठ पुरुष फुटबॉलर चुना गया है? संदेश झिंगन, अनिरुद्ध थापा, सुनील छेत्री, मनवीर सिंह। तो इसमें आप देखेंगे कौन होंगे? सुनील छेत्री। और ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के बारे में सुने हैं, जिसकी स्थापना तेईस जून उन्नीस सौ सैंतीस में हुई थी, नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। तो इसमें आप लोग सी ऑप्शन लगा दीजिएगा।
अगला क्वेश्चन है, हर साल विश्व अंगदान दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? दस, तेरह, बारह, चौदह। आपको मालूम है कि बाहरी देशों में अंगदान की प्रथा ज़्यादा है, हमारे देश में कम है। आप देखिए किसी व्यक्ति की अगर डेथ हो जाती है एक्सीडेंट में तो आपने देखा होगा उसकी तो ख़त्म हो गया, उसके अगर अंगदान किए जाएं तो बहुत सारे लोगों की जान बचाई जा सकती है, नई ज़िंदगी दी, दी जा सकती है। तो उसी को ध्यान में रखते हुए ये जागरूकता फैलाने के लिए दी जाती है। कब तेरह की बात हो रही है, तेरह अगस्त को मनाया जाता है जागरूकता बढ़ाने के लिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, किस देश से संबंधित खिलाड़ी केविन ओ ब्रायन ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लिया है? ये कहाँ के थे? ये आप देखेंगे कि स्कॉटलैंड, बांग्लादेश, आयरलैंड, न्यूजीलैंड, तो ये आए आप देखेंगे आयरलैंड के थे, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, आयरलैंड, सी ऑप्शन बिल्कुल ठीक है। हर साल मानवतावादी दिवस कब मनाया जाता है? विश्व मानवतावादी दिवस की बात हो रही है। सत्रह अगस्त, उन्नीस अगस्त, बीस अगस्त, पंद्रह अगस्त, तो उन्नीस अगस्त को आपका विश्व मानवतावादी दिवस मनाया जाता है, ठीक है। और शुरुआत इसकी दो हज़ार तेरह में हुई थी, संयुक्त राष्ट्र महासभा ने की थी। दो हज़ार अठारह में यह दिवस मनाए जाने की शुरुआत की गई थी। और इस दिवस को मनाने का के उद्देश्य यह उद्देश्य है कि जिसके जरिए उन मानवीय कमियों को उचित सम्मान दिया जा सके जिन्होंने मानव मात्र की सेवा में अपना पूरा जीवन लगा दिया है। संयुक्त राष्ट्र महासभा की बात करते हैं, जिसे आप लोग United Nation Nations General Assembly के नाम से जानते हैं। उन्नीस सौ पैंतालीस में ही इसकी स्थापना हुई थी। न्यूयॉर्क में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। वहीं अगर हम लोग संयुक्त राष्ट्र की बात करें तो आप देखेंगे कि चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस में इसकी स्थापना हुई थी। न्यूयॉर्क में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। और एक बात याद रखिए, इस तरह के संगठनों से क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में हर साल पूछे जाते हैं, ठीक है। हर साल यानी कि प्रतिवर्ष विश्व फोटोग्राफी दिवस, फोटोग्राफी दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? ये आप देखेंगे फोटोग्राफी दिवस सोलह अगस्त, सत्रह अगस्त, उन्नीस अगस्त या बीस अगस्त को। तो उन्नीस अगस्त को फोटोग्राफी दिवस मनाया जाता है, विश्व फोटोग्राफी दिवस, ठीक है। और दुनिया भर में मनाया जाता है। फोटोग्राफ फोटोग्राफी के क्षेत्र में लोगों के बीच जागरूकता पैदा करने के लिए, विचारों को एक दूसरे के बीच साझा करने तथा सबको प्रोत्साहन करने के लिए ये दिन मनाया जाता है।
अगला क्वेश्चन है, कौन मुफ्त पीरियड प्रोडक्ट प्रोडक्ट्स के लिए कानून लागू करने वाला दुनिया का पहला देश बना है? New Zealand, Scotland, Australia, America. तो इसमें आप देखेंगे स्कॉटलैंड बना है, स्कॉटलैंड बना है। अगला क्वेश्चन है, कौन U E F A champion league खेलने वाली पहली भारतीय फुटबॉल खिलाड़ी बनी है? ए शांति मलिक, मनीषा कल्याण, वाला चौहान, दलीमा चिब्बर। तो ये मनीषा, ठीक है, मनीषा कल्याण होंगी। और आपको पता है ये पहली बार कब शुरू हुआ था? उन्नीस सौ चौरासी में, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। प्रतिवर्ष दस प्रतिवर्ष हर साल बीस अगस्त को पूरे भारत में सद्भावना दिवस किसकी जयंती पर मनाया जाता है? जवाहरलाल नेहरू, भगत सिंह, राजीव गांधी, मंगल पांडे। तो आप सभी जानते हैं कि राजीव गांधी जी के राजीव गांधी जी की जयंती पर एक जन्मदिन पर मनाते हैं हम लोग, ठीक है। और आपको एक और बात मालूम होगा कि हमारे देश के पूर्व प्रधानमंत्री रहे हैं, अब हमारे बीच नहीं, इनकी हत्या कर दी गई थी। इनका जन्म 20 अगस्त 1944 में हुआ था, इनकी हत्या 21 मई उन्नीस सौ इक्यानवे में हो गई थी, ठीक है। और जो सोनिया गांधी देखते हैं इनकी ही पत्नी है, राहुल गांधी, प्रियंका गांधी इनके ही बेटे और बेटी हैं, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। किन दो राज्यों के पूर्व राज्यपाल रहे सैयद सिब्ते रजी का तिरासी वर्ष की उम्र में डेथ हो गई इनकी। तो इन झारखंड, बिहार, झारखंड, असम, अस, पंजाब, असम, हरियाणा, उड़ीसा। तो ये आप देखेंगे झारखंड, असम, यहाँ दोनों के बारे में बता देते हैं, झारखंड और असम के बारे में। ये आप देखेंगे कि अगर हम लोग सैयद सिब्ते रजी की बात करें तो सात मार्च उन्नीस सौ उनतालीस में रायबरेली में इनका जन्म हुआ था और बीस अगस्त दो हज़ार बाईस में लखनऊ में इनकी डेथ हो गई है। कांग्रेस पार्टी से जुड़े रहे हैं, ठीक है। और कांग्रेस की बात करते हैं तो आप सभी जानते हैं कि बहुत पुरानी पार्टी है, अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पचासी में इसकी स्थापना हुई थी। और झारखंड की बात करें तो आपको मालूम होगा कि बिहार से अलग करके बनाया गया था झारखंड पंद्रह नवंबर सन दो हज़ार में। रांची इसकी राजधानी है, वर्तमान में हेमंत सोरेन यहाँ के मुख्यमंत्री हैं और इसकी सीमा बिहार से लगती है, उत्तर प्रदेश से लगती है, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल से लगती है। यहाँ विधानसभा में आप देखेंगे इक्यासी सीटें हैं, राज्यसभा में छः सीटें हैं, लोकसभा में चौदह सीटें आपको देखने को मिलेंगी। और वहीं असम की अगर हम लोग बात करें तो असम में आप देखते हैं कि हेमंत बिस्वा शर्मा यहाँ के मुख्यमंत्री हैं।
और इसकी सीमा की अगर बात करें तो आप देखेंगे पश्चिम बंगाल से लगती है, मेघालय से लगती है, त्रिपुरा, मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश से लगती है। अंतर्राष्ट्रीय सीमा भूटान और बांग्लादेश से लगती है। यहाँ आप देखेंगे विधानसभा में आपकी 126 सीटें हैं, राज्यसभा में 7 सीटें हैं, लोकसभा में 14 सीटें आपको देखने को मिल जाएंगी यहाँ। तो ये भी है, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, कौन भारत का प्रथम जिला कार्यात्मक रूप से साक्षर बना है? बाड़मेर राजस्थान, मंडला मध्य प्रदेश, जलगांव महाराष्ट्र, बताइए। या आप देखिए कि खन्ना पंजाब, ये कौन बना है? तो आप देखेंगे मंडला मध्य प्रदेश में है ये, ठीक है, मंडला मध्य प्रदेश। भोपाल राजधानी आपको बता दूं कि मध्य प्रदेश की, और इसकी सीमा 5 राज्यों से लगती है, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, ठीक है। हर साल प्रतिवर्ष किस तारीख को विश्व वरिष्ठ नागरिक दिवस मनाया जाता है? ये आप देखेंगे कि 18 अगस्त, 19 अगस्त, 21 अगस्त, 22 अगस्त को। तो आपको बता दूं कि 21 अगस्त को मनाया जाता है, ठीक है। और एक तरह से आप देखिए कि वृद्ध लोगों के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए, क्योंकि आजकल आप देख रहे हैं किस तरह की हालत बनी हुई। इस बार की थीम की अगर बात करें तो the resilience and contributions of older women रखी गई इसकी थीम, ठीक है। तो भी आप लोग याद रखिएगा। इसमें क्या लगाओगे आपका 21 अगस्त होगा, ठीक है। किस खेल से संबंधित पूर्व भारतीय खिलाड़ी समर बनर्जी का 92 वर्ष की उम्र में डेथ हो गई? क्रिकेट, फुटबॉल, हॉकी, बैडमिंटन। तो ये फुटबॉल से जुड़े हुए हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने बारह, कौन व्यक्ति हाल ही में नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ इम्यूनोलॉजी के नए निदेशक बने हैं? देवाशीषा मोहंती, विक्रम सरदेसाई, राहुल चतुर्वेदी, राम सिंह खन्ना। तो ये आप देखें देवाशीषा मोहंती, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ इम्यूनिटी किसकी बात हो रही है? इम्यूनोलॉजी की बात हो रही है, और इसकी स्थापना 1981 में हुई थी, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा। किसे ब्रिटेन में भारत का अगला उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है? दीपक माधव माथुर, अरविंद श्रीवास्तव, गोपाल चंद्रमुखी, विक्रम दो दोराई स्वामी। तो इसमें आप देखेंगे विक्रम दोराई स्वामी होंगे। डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा।
अगला क्वेश्चन है, कौन एजुकेशन टाउनशिप बनाने वाला भारत का पहला राज्य बना है? उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, उड़ीसा, मध्य प्रदेश। तो आपको बता दूं कि ये बना है उत्तर प्रदेश, और उत्तर प्रदेश वैसे राजनीति की दृष्टि से भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। आप सभी जानते हैं कि इसकी राजधानी लखनऊ है और इसकी सीमा आप देखिए अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती है। राज्यों में बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड से लगती है और दिल्ली से लगती है। सबसे ज़्यादा राज्यों से सीमा लगती है। यहाँ विधानसभा में 403 सीटें हैं, विधान परिषद में 100 सीटें हैं, राज्यसभा में आपकी 31 सीटें हैं, लोकसभा में 80 सीटें हैं। योगी आदित्यनाथ यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। तो ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए, होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। और शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए एक तरह से आप देखिए इसके अमेरिका की तर्ज पर यहाँ भी शुरू किया गया है टाउनशिप, एजुकेशन टाउनशिप। उत्तर शहर, उत्तर प्रदेश सरकार ने किस शहर में भारत का पहला नाइट सफारी बनाने की घोषणा की है? कानपुर, आगरा, लखनऊ, सुल्तानपुर। तो ये लखनऊ में किया गया है और उत्तर प्रदेश की राजधानी भी है लखनऊ, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, कौन व्यक्ति हाल ही में डीआरडीओ के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किए गए हैं? डीआरडीओ की सबसे पहले बात कर लेते हैं। Defence research and development organisation की बात हो रही है। उन्नीस सौ अंठावन में इसकी स्थापना हुई थी और डीआरडीओ भवन नई दिल्ली में आपको देखने को मिलेगा इसका headquarter. Arjun K Singh, Vineet M Sharma, Samir B Kamat, Purushottam L Rao. तो ये इसमें समीर वी कामत होंगे, ठीक है। कौन व्यक्ति हाल ही में आईएमएफ के भारत में नए कार्यकारी निदेशक बने हैं? आईएमएफ का मतलब समझ रहे हैं, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की बात हो रही है। और इसकी स्थापना की अगर हम लोग बात करें, क्योंकि इस तरह के संगठनों से क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं, 27 सितंबर 1945 में इसकी स्थापना हुई थी और वॉशिंगटन डीसी यूएसए में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिल जाएगा। M K Chakradhar, K V Subramaniam, J P Prajapati, S K Sinha. तो इसमें याद रखिए कि जे के वी सुब्रमण्यम होंगे, ये भारत में नए कार्यकारी निदेशक होंगे भारत के, आईएमएफ की में के भारत में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, दिए गए यूईएफए अवार्ड 2022 में किससे वर्ष का सर्वश्रेष्ठ पुरुष खिलाड़ी चुना गया है? A Virgil van Dijk, Cristiano Ronaldo, Karim Benzema और लियोनल मेसी। तो इसमें आप देखेंगे करीम बेंजेमा को चुना गया है, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, इस इनका संबंध किससे है करीम बेंजेमा का? आपको बता दूं ये कि ये सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी चुना गया है इन्हें। चैंपियन लीग में पंद्रह गोल किए हैं इन्होंने। रियल मैड्रिड की को रिकॉर्ड चौदह बार यूरोपियन खिताब भी दिलाने में इन्होंने भूमिका निभाई थी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति हाल ही में आगामी दो वर्षों के लिए आईडीएफसी बैंक के नए एमडी और सीईओ बने हैं? एमडी और सीईओ वीरेंद्र सिंह, अजीत ठाकुर, सुरेश झा, महेंद्र शाह। बताइए इसमें से कौन होगा? तो आप देखेंगे इसमें होगा आपका महेंद्र शाह, यानी कि डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। आईडीएफसी के बैंक के बारे में बात करें तो आप सभी जानते हैं प्राइवेट बैंक है। इसकी स्थापना आप देखेंगे अक्टूबर 2015 में हुई थी। हेडक्वार्टर मुंबई में देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, किस शहर में भारत का पहला क्षेत्रीय राष्ट्रीय रोग नियंत्रण केंद्र बनाने की घोषणा है? भोपाल मध्य प्रदेश, जयपुर राजस्थान, कानपुर उत्तर प्रदेश, चंडीगढ़ पंजाब। तो ये आप देखें कि भोपाल मध्य प्रदेश में। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। हर साल राष्ट्रीय खेल दिवस किस तारीख को मनाया जाता है और क्यों मनाया जाता है? राष्ट्रीय खेल दिवस तीस अगस्त, उनतीस अगस्त, छब्बीस अगस्त और इकतीस अगस्त। तो उनतीस अगस्त को मनाया जाता है। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। क्या बी ऑप्शन बिल्कुल सही है? और मेजर ध्यानचंद के बारे में आप लोग पढ़े हैं, इन्हीं के जन्मदिन पर मनाते हैं आप लोग। ठीक है, राष्ट्रीय खेल दिवस। और आपको बता दूं कि मेजर ध्यानचंद का जन्म उनतीस अगस्त उन्नीस सौ पाँच में हुआ था और मेजर ध्यानचंद ने भारत के लिए उन्नीस सौ अट्ठाईस, उन्नीस सौ छब्बीस से लेकर उन्नीस सौ उनचास तक हॉकी खेली और अपने करियर के दौरान मेजर ध्यानचंद को भारत को उन्नीस सौ अट्ठाईस, उन्नीस सौ बत्तीस, उन्नीस सौ छत्तीस में ओलंपिक गोल्ड मेडल भी दिला दिलाया इन्होंने और पद्मा भूषण भी इन्हें मिला हुआ था। और प्रयागराज में इनका जन्म हुआ था और तीन दिसंबर उन्नीस सौ उन्यासी में इनकी डेथ हो गई थी। ठीक है, किस देश से संबंधित खिलाड़ी कॉलिन डी ग्रैंडहोम ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लिया है? ये किस देश के खिलाड़ी हैं? Australia, England, New Zealand, Africa, दक्षिण अफ्रीका। तो आप सभी जानते हैं कि न्यूजीलैंड के हैं, कहाँ के हैं? न्यूजीलैंड के हैं ये। ठीक है, सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, दिए गए फिल्म फेयर अवार्ड 2022 में किसे बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है?
फिल्म फेयर अवार्ड की बात हो रही है, ये आप देखिए किसे, वरुण धवन को, रणवीर सिंह को, रितेश देशमुख, आमिर खान। तो ये मिला है रणवीर सिंह को। किन्हें? रणवीर सिंह को मिला है। फिल्म फेयर अवार्ड की बात हो रही है। ये आपको मालूम होना चाहिए पहली बार मार्च उन-, 21 मार्च 1954 में दिया गया था, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। और कृति सनोन को ये सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड मिला है। और रणवीर सिंह को आप देखिए फिल्म 83 के लिए मिला है। किस भारतीय सुंदरी ने मिस दिवा यूनिवर्स 2022 का खिताब जीता है? अनिष्का गौर, कनिष्का शर्मा, कनिका शर्मा, गिनी गुप्ता, देविता रॉय। इसमें कौन शामिल है? तो देविता रॉय है इसमें शामिल, यानी कि डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। और इस तरह से अगस्त महीने के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस उन घटनाओं से जो घटी हैं देख लिए हम लोगों ने। चलिए अगले महीने में हम लोग सितंबर महीने के सभी जो भी घटनाएँ रहेंगी उनसे संबंधित आपकी परीक्षाओं के लिए कौन-कौन से क्वेश्चंस बन सकते हैं उन पर एक सामान्य जानकारी देख लेंगे, उनके बारे में बात कर लेंगे, ठीक है। कुछ सवाल हो, सुझाव हो तो आप लोग ज़रूर नीचे दीजिएगा।